Hello friends, welcome to my YouTube channel. उम्मीद करती हूँ आप लोग सब ठीक होंगे। यकीनन मैं भी ठीक हूँ। खुदा का शुक्र है, खुदा के फ़ज़ल से एक नया दिन, एक नई सुबह। तो जी फ्रेंड्स, हमारे गांव में एक चर्च बन रहा था, हमारा ही चर्च है ये। पहले जो बन बना हुआ था उसकी मैंने आपको पहले भी वीडियो दिखाई होंगी, काफ़ी आप लोगों ने देखी होंगी। गुड फ्राइडे, इवन क्रिसमस, हर तरह के प्रोग्राम पे आप लोगों ने मेरे चर्च को ज़रूर व्यू किया होगा। पर वो छोटा था, इस वजह से हमें नई जगह लेनी पड़ी और साथ में थोड़ी सी नई जगह मिल गई और इधर ही अरेंज हो गया। जो पुराना चर्च था उसको शहीद किया और ये नया बनाया गया है। अब नए चर्च की तमीर यहाँ तक हो गई थी कि इसकी नींवें भी हो गई कंप्लीट और साथ में दीवारें बन गई। चार दीवारी होने के बाद फ़र्श भी अच्छा सा हो गया था क्लियर, बस इसकी छत का रह गया था। छत भी ये देख सकते हैं आप, यहाँ पर आज छत फाइनली खुदा के फ़ज़ल से बन रही है। ये गांव वालों की कंट्रीब्यूशन के साथ और बाबूजी की जहदोजहद के साथ यहाँ तक पाया तकमील तक पहुँचा है। खुदा का लाख शुक्र है। आप लोगों को ये हमारा चर्च कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताइएगा, कमेंट में और आमीन भी ज़रूर कीजिएगा। और खुदा के हजूर हमारे चर्च के लिए ज़रूर दुआ कीजिएगा कि खुदावंद हमारे चर्च की बुनियादें मजबूत और पाए तकमील तक लेके जाए और जैसा हम चाहते हैं वैसा ही खुदा की हैकल को बनाया जाए। खुदा ने कहा मेरी हैकल को, तू मेरे घर को बना, मैं तेरे घर को बनाऊंगा। तो खुदा के फ़ज़ल से ये हम खुदा की हैकल को तामीर कर रहे हैं ताकि हम यहाँ पर इकट्ठा हो सकें, प्रेयर कर सकें, खुदा की तमजीद, परस्तिश और हम्द सना कर सकें। इसलिए ये चर्च हमने बनाया और हमने और बाबूजी की जहद जहद से ये है हमारे बाबूजी जो कि यहाँ पर खड़े थे। तो मैंने कहा चलो बाबूजी आपकी भी वीडियो बनाकर साथ ही इंक्लूड की जाए इसमें। तो बाबूजी ने नो कंप्लेंट्स बोला, ठीक है ओके। तो खुदा के फ़ज़ल से मैंने बाबूजी की वीडियो अच्छी खासी बनाई। तो काफ़ी अच्छे बाबूजी का यानी कि लहजा और खुदा के साथ काफ़ी मसरूर है, जिसकी वजह से इन्होंने चंद ही दिनों में खुदा के फ़ज़ल से ये चर्च पाए तकमील तक लाया है। अक्सर देखा है काफ़ी चर्चेज़ और खुदा के अकल यानी कि बनाने में साल साल यानी कि स्पेंड हो जाते हैं और पर जल्दी ये काम पाए तकमील तक नहीं पहुंचता। पर खुदा का शुक्र है बाबूजी की सपोर्ट और इनकी जद्दोजहद के ज़रिए से हमारे ये काम यहाँ तक पाए तकमील तक पहुंचा है। काफ़ी हद तक ये कंप्लीट हो चुका था, बस छत का रह गया था। ये भी बाबूजी ने काफ़ी मेहनत मुशक्क़त की और ये काम पाए तकमील तक पहुंचाया। ये मेरे देवर चले आ रहे थे तो मैंने कहा चलाओ तुम्हारी भी फ़ोटो <laughs> थोड़ा वीडियो बना दूँ।
स्माइल करते हुए चला गया, चलो ठीक हो गया। इसके बाद ये देख सकते हैं काफ़ी कंटेनर्स आए, कंटेनर्स पर छत लाई गई है। ये बनी बनाई छत हमने यानी कि बाई की और ख़ुदा के फ़ज़ल से छत यानी कि बिल्कुल बातहफ़्फ़ुज़ और ख़ुदा के फ़ज़ल से बिल्कुल ठीक ठाक हमारे पास यहाँ पर पहुँची। गाँव है, काफ़ी दूर है, पर बाबूजी ने बहुत जद्दोजहद की और दिन रात मुशक्क़त इस तरह से की है कि जब भी यहाँ पर काम हो रहा था तो बाबूजी ऑल टाइम यहाँ पर बैठकर धूप हो छाँव हो बैठकर अपना टाइम हमें स्पेंड करने के लिए, यानी कि यहाँ पर टाइम स्पेंड करते थे और मेहनत के साथ उन्होंने इसको बनाया है। और वो यहाँ पर काफ़ी देर देर तक बैठते थे, इवन के धूप हो सर्दी हो हर वक्त वो यहाँ पर रहते थे और ख़ुद अपनी आँखों के सामने इसको बनवाया है। और इसके साथ ही ये देख सकते हैं ये मशीनें क्रेन वगैरह आई, इसके ज़रिए से छत को ऊपर ले जाया जा रहा था। तो ये भी मैंने वीडियो बनाई ताकि आप लोग देखें कैसे ये है तो ख़तरनाक लग रहा था, पर काफ़ी खुदा का शुक्र है कि अच्छे से इन्होंने और बिल्कुल ठीक ठाक काम किया, ज़रा भी ऊंच नीच नहीं हुई और बिल्कुल बातहफ़्फ़ुज़ काम किया। खुदा का शुक्र है। और खुदा के फ़ज़ल से हमारे चर्च में काफ़ी अब ज़्यादा स्पेस हो गई है। काफ़ी लोग काफ़ी बाहर बैठते थे क्योंकि छोटा था। अब खुदा के फ़ज़ल से इतना बड़ा चर्च है कि चर्च के अंदर ही सारे लोग इज़िली आराम से बैठ सकते हैं। और ये बंद हो गया है सारी तरफ से। अब जो यहाँ पर विंडो के लिए ये गैप छोड़े गए हैं, यहाँ पर मिरर लगवाए जाएंगे। खुदा ने चाहा तो ये भी ज़रूर जल्द ही लग जाएंगे, तो फिर इसकी भी वीडियो मैं आपको ज़रूर दिखाऊंगी। आप कमेंट में ज़रूर खुदा से हमारे लिए इस चीज़ की प्रेयर कीजिएगा कि खुदा इस हैकल को पाए तकमील तक लेके जाए और इस हैकल में अपना हाथ रखे, ताकि ये नया घर जो खुदा उनके लिए गांव की जद्दोजहद और बाबूजी की मज़ीद मेहनत और मशक्क़त के साथ जो बना है वो हमारे लिए बाइस बरकत घर ठहरे। और यहाँ पर हम जब भी प्रेयर करें तो ढेरों बरकतें हासिल करें, क्योंकि हमारे यानी कि ये लाज़मी होना चाहिए घर में। हम जैसे एक घर में बैठते हैं, सुकून से प्रेयर करते हैं, ऐसे ही ये हमें फ़ील कराना और ख़ुदा की हैकल में सुकून तहफ़्फ़ुज़ होता है। और ख़ुदा की हैकल का हमें ये है कि हम यहाँ पर एक इकट्ठा होकर बैठकर प्रेयर करते हैं, क्योंकि खुदा ने कहा तुम मेरे नाम से एक या दो जहाँ पर भी इकट्ठे होंगे वहाँ मौजूद होऊंगा। तो खुदा की हैकल इस दारोमदार पर हम बनाते हैं कि हम यहाँ पर इकट्ठे होकर उसके लिए इबादत करें, उसके नाम की जय जयकार करें और काफ़ी यानी कि खुदा के नाम को हम्द सना करते हुए अपने आप को खुदा की तरफ लाएँ, क्योंकि उसने हमें अपने लिए बनाया और हम उसी के हैं, उसकी चरागाह के भेड़ें हैं, तो हम उसकी इबादत करते हुए अच्छे लगते हैं। इसके साथ ही ये देख सकते हैं, मैं चर्च से बाहर आई तो मैंने कहा चले आपको कंटेनर्स दिखाए जाएं, क्योंकि चर्च के छत टोटल आ चुकी थी, कंटेनर्स रास्ता में खड़े थे, वन बाय वन वो यानी कि छत के ऊपर रख रहे थे। वहाँ पर देख सकते हैं कंटेनर काम कर रहे हैं, यहाँ पर खड़े हैं और क्रेन अपना काम कर रही है छत पर। काफ़ी दूर मैं गांव से आई थी, यानी कि गांव के कॉर्नर पे आकर यहाँ पर देखा, मैंने कहा कंटेनर की भी वीडियो बनाऊँ। यहाँ पर दूर तक ये देखें ना कंटेनर खड़े थे अच्छे, ये दो इसके ऊपर पड़ी हैं छत के और दो उधर। ये <laughs> चाचू है हमारे, तो कह रहे थे बेटा बनाओ बनाओ वीडियो। तो खुदा के फ़ज़ल से काफ़ी ये देखें ना मेहनत का काम है और ख़तरनाक भी है, पर खुदा ने हिम्मत और ताकत दी है हर एक को और खुदा के फ़ज़ल होना चाहिए, फिर दिल में खौफ डर ज़रा भी नहीं रहता। ये तो यकीनन ये देख सकते हैं खुदा के फ़ज़ल से तकरीबन दो पिलर दो छत के यानी कि चले गए हैं, दो ये हैं, दो पीछे ये पड़े हैं अभी। टोटल छत जो है ना वो स्टेप बाय स्टेप रख रहे हैं। ये काफ़ी भारी है, देखने में तो वीडियो में इतना नहीं लग रहा, पर काफ़ी बड़े और भारी हैं। कंटेनर हैं तो इनके ऊपर ये अभी पड़े हैं, एक एक करके वो स्टेप बाय स्टेप रख रहे हैं। वो देख सकते हैं एक कंटेनर वहाँ पर है जो फारिग हो चुका है, जिसके ऊपर से छत उठा ली गई है और ये दो जो है ये अभी रहते हैं। यहाँ पर हम बैठे थे दरख्त के नीचे, तो वहाँ हम बैठकर यहाँ पर देख रहे थे और चाचू भी आ गए और उन्होंने यहाँ पर चीज़ बांटी, खुदा का शुक्रगुजारी की। बाबूजी ने देग का इंतज़ाम किया था खाने के लिए, जो मेहनत कर रहे थे उनके लिए, कि ज़ाहिर बात है वो काम कर रहे हैं तो उनके लिए खाना तो होना ही चाहिए और ख़ुदा के कामों के लिए शुक्रगुजारी करते रहना हमारा हक़ बनता है, क्योंकि शुक्रगुजारी करने से घर में सुकून, प्यार, मोहब्बत पैदा होता है और बरकत आती है। तो खुदा की हैकल जो हमारा यानी कि घर एक ऐसा घर है जिसके लिए हमें शुक्रगुजारी करते रहना चाहिए। ये दूसरा कंटेनर भी वहाँ पर पहुँच चुका है, अब इसके ऊपर से छत ले जाकर रखा जाएगी ऊपर। ऊपर छत पर देख सकते होंगे सभी खड़े हैं वहाँ पर ही, मेरे देवर, मेरे हस्बैंड सभी खड़े हैं, तकरीबन सभी यहाँ पर। ये मेरे अब्बू की बहुत ख्वाहिश थी, अब्बू विलियम अब तो इस दुनिया में नहीं है हमारे पास, जब वो जब तक रहे दुनिया में उन्होंने इस हैकल के लिए काफ़ी जदोजहद की थी, काफ़ी उनकी मेहनत मशक्क़त के साथ जो पहले चर्च था वो तमीर हुआ और उनकी बहुत ख्वाहिश थी कि ये बड़ा किया जाए। उनके रहते ही हमने ये जगह यानी कि ना ले ली थी ताकि इसको मज़ीद बड़ा किया जाए।
और खुदा के फ़ज़ल से ये बड़ा भी हो गया, पर जब तक ये बड़ा हुआ तब तक अब्बू नहीं रहे दुनिया में। हम बहुत मिस करते हैं अब्बू को। अब्बू हमारे साथ रहते थे तो काफ़ी यूनिटी होती थी हमारी। अब भी यूनिटी है, पर एक ज़िंदगी में जैसे कहते हैं ना कि किसी एक का सितारा ही अलग होता है। अब्बू का सितारा बहुत अच्छा था, हमारे साथ रहते थे तो काफ़ी यानी कि बातहफ़्फ़ुज़ हम अपने आप को महसूस करते थे। बस उनके जाने के बाद काफ़ी उतार चढ़ाव हो गए ज़िंदगी में और काफ़ी एकदम से डिस्टर्ब हो गई है हमारी लाइफ। पर खुदा का फ़ज़ल से हमें खुदा ने कहा कि नहीं बेटा, आप अपने यानी कि तसलसल को बाप आसमानी के हाथों में देकर यानी कि सुकून कर सकते हो। वो हमारा आसमानी बाप हमारे साथ हमेशा रहता है। इसके साथ ही मुझे दीजिए इजाज़त। God bless you.